Hello student, good morning. I hope you are fine at home. Today I am discuss about topic rule for image formation. बेटा ये मैं करवा चुका हूँ आपको, फिर मैं, फिर भी मैं एक बार फिर रिपीट कर रहा हूँ। अगर आपको rule, rule for image formation अगर आपको क्लियर हो जाता है तो इस चैप्टर में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। रूल फॉर इमेज फॉर्मेशन, और इस लेक्चर में मैं बात करूंगा मिरर्स पे, और मिरर्स पे मैं स्फेरिकल मिरर्स पे बात करूंगा। स्फेरिकल मिरर्स में आपने पढ़ा है कन्वेक्स, कनकेव, कन्वेक्स, कनकेव। तो फर्स्ट मैं आपको कनकेव, अ, कन्वेक्स के बारे में डिस्कस कर रहा हूं। देखो बेटा, कन्वेक्स में जो, आ, रिफ्लेक्टिंग सरफेस होती है वो क्या होती है, बल्जिंग आउटवर्ड। जो पॉलिश सरफेस होगी आप उसको हमेशा डॉटेड से दिखाओगे उसके पीछे, और जो प्लेन सरफेस होगी उसको आप बिल्कुल फ्लैट दिखाओगे। ये देखो, इसमें जो बल्जिंग पार्ट है वो क्या है, आउटवर्ड है, और जो पॉलिश सरफेस है वो इनवर्ड होती है। अब आप ये देखो, अगर मैं इसकी कर्वेचर को कंप्लीट करता हूं तो ये एक स्फीयर बन जाता है, और जो इस स्फीयर का सेंटर है वही क्या होता है, centre of curvature. Centre of curvature is the centre of that sphere from which we cut a reflecting surface. अब इसी के बाद हमने जो डेफिनेशन में बात की थी सेंटर ऑफ कर्वेचर तो हो गया, इसी के साथ हमने पढ़ा था प्रिंसिपल एक्सिस। प्रिंसिपल एक्सिस क्या होता है बेटा, वो एक्सिस जो एक पैरामीटर लाइन है और किससे पास होगी, पोल। ये हमारा पोल है और ये हमारा सेंटर ऑफ कर्वेचर। ये जो लाइन है ये क्या है, प्रिंसिपल एक्सिस। अब आप ये देखो पोल क्या होता है, आपने मिरर देखा होगा, सामने से मिरर ऐसे दिखता है और इसका जो बिल्कुल मिड पॉइंट जो होता है ना वो क्या होता है, पोल। और ये साइड, ये इसका साइड व्यू है, साइड से हमें जो मिरर दिखेगा उसका जो मिड पॉइंट है वो ऐसे दिखेगा, और ये हमारा क्या होता है, पोल। पोल और सेंटर ऑफ कर्वेचर से जो लाइन पास हो रही है उसको हम क्या कहेंगे, प्रिंसिपल एक्सिस। अब सारे डिस्टेंस आपने जो रूल रूल पढ़े थे उसमें हमने फर्स्ट रूल यही लिखा था, all the distance measure from the pole of a mirror. आप सारे डिस्टेंस, कोई भी डिस्टेंस आपको हाइट किसी की मेजर करनी है या आपको ऑब्जेक्ट तक का डिस्टेंस मेजर करना है या सेंटर ऑफ कर्वेचर किसी का फाइंड आउट करना है या इमेज कहाँ पे बनी है वो डिस्टेंस मेजर करना है, तो आप कहाँ से मेजर करोगे, हमेशा हमेशा पोल से मेजर करोगे। फ़र्स्ट रूल तो यही था उसमें। अब ये देखो, पोल से सेंटर ऑफ़ कर्वेचर तक का जो ये डिस्टेंस होता है, इसको हम क्या कहते हैं? आर मतलब आर क्या है? रेडियस ऑफ़ कर्वेचर। जो ये कर्वेचर है, जो मिरर है हमारा, इसका जो रेडियस जो होता है वो क्या होता है? आर। अब इसी के साथ आप देखो, इस मिरर में आपने ये देखा होगा जो कर्वेचर है, जो सेंटर ऑफ़ कर्वेचर, वो किधर आया हमारा? वो हमारा राइट साइड आया। आपको पता होगा ओरिजिन से राइट साइड जो डिस्टेंस होते हैं वो क्या होते हैं? पॉजिटिव। इसका मतलब इसका रेडियस ऑफ़ कर्वेचर का साइन क्या होगा? पॉजिटिव। अब आपने साथ के साथ ये भी पढ़ा था, पोल से सेंटर ऑफ़ कर्वेचर तक का डिस्टेंस जो होता है, रेडियस ऑफ़ कर्वेचर जो होता है।